इंदौर की दादा साहेब फाल्के एकेडमी में ट्रेनिंग पाए तीन बाल कलाकार इन दिनों मुंबई में एक्टिंग के क्षेत्र में धूम मचा रहे हैं। ये तीनों बाल कलाकार वंशिका यादव, हरवंश यादव और अंशिका यादव इन दिनों दीपावली मनाने इंदौर आए। इन्हीं बाल कलाकारों से चर्चा की khabarbaan NEWS संवाददाता बालकृष्ण मुले ने।
madhyapradesh के प्रतिभाशाली बच्चे हो या बड़े हो, उनकी धमक मुंबई में हर बार देखने को मिलती है। बात छोटे पर्दे की हो या बड़ी फिल्मों की, सभी जगह कहीं ना कहीं इंदौर का एक नन्हा कलाकार दिखेगा या कोई बड़ा कलाकार दिखेगा, भले वह स्क्रीन पर दिखे या म्यूज़िक के रूप में अपने प्लेबैक सिंगर के रूप में दिखे, कहीं ना कहीं इंदौर शहर की धाक आपको मुंबई के सीने जगत पे ज़रूर दिखेगी। हमारे साथ इस वक्त इंदौर के चाइल्ड एक्ट्रेस हैं वंशिका यादव, अंशिका यादव और हरवंश यादव। ये तीनों नन्हे मुन्ने छोटे छोटे से कलाकार हैं। देखो स्टाइलिश बाल बनाकर पहुंचे हैं khabarbaan NEWS के कार्यालय में, जो यहाँ पर वो अपने बारे में बताएंगे, अपने कलाकारी या एक्टिंग की शुरुआत के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे वंशिका से। वंशिका, आप बता सकती हैं आपने शुरुआत कैसे की, आज आपकी कितनी उम्र है और आपने शुरुआत जब की थी तब आपकी कितनी उम्र रही?
मैं अभी सेवन इयर्स ओल्ड थी जब मैंने शुरुआत की थी और जब मैं अभी बनी हूँ वो नाइन इयर्स ओल्ड और मेरी दादा फाल्के फिल्म एकेडमी उनका डायरेक्टर हिमांशु सर है, वहाँ पे मैं एक्टिंग सीखने वहाँ बहुत सारे रोल करने के लिए जाती थी।
किस तरह की एक्टिंग आपने सीखी? खासतौर से देखा जाता है जब भी कोई भी नन्हा कलाकार जो होता है, जो एक्टिंग करना चाहता है, वो रंगमंच से जुड़ता है। तो आपके हिमांशु सर रंगमंच से जुड़े हुए, रंगमंच जिसे हम थिएटर के नाम से भी जानते हैं, क्या आपने छोटे-छोटे नाटकों से शुरुआत की है?
हाँ, मैं छोटे-छोटे नाटकों से शुरुआत की है। मेरे नाटक का नाम दिल से दिल तक और तेरा क्या होगा आलिया। तेरा क्या होगा आलिया सब टीवी पे आता है और दिल से दिल तक कलर्स पे आता है।
सबसे पहले मुंबई गई तो आपको किसी तरह कोई झिझक लगी? जिस तरह से आपने कहा कि यहाँ अकादमी में आपने पहले शुरुआत की, शुरुआत करने के बाद ट्रेनिंग ली, ट्रेनिंग के साथ साथ जब आप सबसे पहली बार मुंबई गई तो कौन सा प्रोडक्शन हाउस है जिसने आपको ब्रेक दिया?
प्रोडक्शन हाउस मेरे जो पापा हैं उनने हमें पहले इस यहाँ पे खड़ा किया है, इसलिए सबसे पहले उनसे पूछा जाए कि उनने क्या से किया है।
वंशिका की इच्छा है रोहित जी कि आप बताइए कि शुरुआत आखिर वंशिका ने किस तरह से की थी, क्या वो चीज़ें थी जिससे आपको ऐसा लगा, इसकी बचपन से ही आपको ऐसा लगा कि एक एक्टिंग कर सकती है, चाइल्ड एक्ट्रेस बन सकती है, क्या वो चीज़ें थी, क्या वो खूबियाँ थी जिससे आपको प्रेरणा मिली कि इन्हें इस क्षेत्र में आगे किया जाए?
नहीं, एक्चुअल क्या है कि हिमांशु सोलंकी जो है वो हमारे एक मित्र हैं, वो दादा फाल्के फिल्म अकेडमी है जो कि तिलक नगर में, भक्तराम नगर में है। उन्हों की काफ़ी दिनों से ख्वाहिश थी कि रोहित तुम्हारे वहाँ के बच्चे को मैं ट्रेन करूँ और उन्हें मुंबई के लिए पहुंचाने की कोशिश करूँ। तो हम लोगों ने वहाँ पर एक प्रयास किया, वहाँ इनको एकेडमी में डाला और करीबन डेढ़ एक साल तक हम लोगों ने उनको ट्रेनिंग दिलवाई, उनका काफ़ी सपोर्ट रहा हमें। उसके बाद में हम मुंबई गए। मुंबई में हम लोगों ने प्रोडक्शन हाउस में इनके ऑडिशंस दिए काफ़ी कुछ जगह पे, जैसे वर्सोवा में है, अंधेरी में है, शशि सुमित प्रोडक्शन है, रश्मि शर्मा प्रोडक्शन है, पेंसुला कास्टिंग प्रोडक्शन है, ऐसे करके काफ़ी कुछ बालाजी प्रोडक्शन प्रोडक्शन से दिल से दिल तक वंशिका ने सीरियल किया था। उसके अलावा फिर अभी कंटिन्यूटी कैरेक्टर के अंदर भी इन लोगों ने काफ़ी कुछ काम किए हुए हैं। अभी एक विंटर मूवी आने वाली वंशिका की, जिसमें वरुण धवन है, आलिया भट्ट हैं और भी बड़े एक्टर्स हैं, जैकी श्रॉफ साहब हैं, ऐसे करके काफ़ी कुछ एक्टर्स हैं जो उस मूवी में काम कर रहे हैं और इन लोगों की मेहनत है, काफ़ी कुछ समय दिया है इन लोगों ने इंडस्ट्री में।
हर वंश से बात करना चाहेंगे, सबसे सबसे ज़्यादा क्विट मुझे लगातार क्विट लग रहा है और ये लगातार अपनी जो छोटे बच्चों की जो हरकतें होती है, नॉटी बॉय जिसको बोलते हैं। आप लड़का है लड़की है?
बॉयज़।
बॉयज़ है। बाल ओरिजिनल है आपके?
यस।
कौन कौन से सीरियल्स में आते हो बताइए सिलसिलेवार।
Nazar, Shakti, Savdhaan India, crime patrol, crime alert,
आप आपकी फिल्में भी आने वाली, किस तरह कौन सी फिल्में आएगी आपको जानकारी है?
Bhootnath three,
कब से होगी उसकी शूट स्टार्ट?
जनवरी,
और अभी कौन सी फिल्म का शूट कर चुके हो?
बदतमीज।
बदतमीज, बदतमीज। आप, आप तो काफ़ी बड़ी है, आप बोलने में सक्षम है। आप कुछ एक्टिंग बताइए ना, आप जिन सीरियल्स में आती है तो किस तरह के आपके डायलॉग्स होते हैं, क्या स्क्रिप्ट होती है?
उल्फत की नज़र से फुरकत का शर्माना, अगर पहली लाइन समझ में आए तो मुझे भी ज़रा समझाना। हम बच्चों की लाइफ तो बड़ी कूल होती है, लेकिन दो चीज़ें उनका पसीना छुड़ा देती है, एक गर्मी और दूसरा पापा मम्मी। अरे पापा मम्मी क्यों? क्योंकि मुझे लगता है मेरी पहली लाइन वाला शेर समझना आसान है, लेकिन पापा और मम्मी को समझना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। अगर कोई भी सवाल पूछूं तो मुझे एक ही जवाब मिलता है, अब तुम बड़ी हो गई हो। अब सवाल ये है मैं बड़ी हो गई हूँ नहीं। कल ही मैंने पापा से पूछा कि मैं बड़ी हो गई हूँ तो मम्मी को बिना पूछे बाहर जा सकती हूँ। तब पापा परेशान होते हैं, बोले अरे बेटा इतना बड़ा तो मैं भी नहीं हुआ, मैं भी तुम्हारे मम्मी के बिना पूछे बाहर नहीं जाता। ये मम्मी पापा ना बहुत डिमांडिंग होते हैं। पहले मैं चुपचाप एक कोने में बैठकर शांति से टीवी देखती थी, तो वो मुझे चिल्लाते कि मैं बाहर खेलने के नहीं जाती, तो मैंने बाहर खेलना शुरू किया। मैं घर में सिर्फ लूजिंग बोर्डिंग खिलाती हूँ, ज़रा पढ़ाई भी करनी चाहिए ना। तो मैंने पढ़ाई शुरू की, तो उनको मेरी हैंड राइटिंग गंदी दिखाई दी, तो मैंने हैंड राइटिंग अच्छी की, तो उनको मेरी स्पेलिंग मिस्टेक दिखाई दी। अब आप बताओ ये नन्ही सी जान करे भी तो क्या करे। आज सुबह मम्मी पापा का झगड़ा हो गया, मैं किस वजह से इतनी बिगड़ गई हूँ। मम्मी को लगता है पापा को ज़्यादा प्यार से और पापा को लगता है मम्मी को ज़्यादा प्यार से। अब बताओ वो एक साथ सब हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गए। अब बताओ अब मैंने सोच लिया है इन्फॉर्मेशन का फॉर्म भर के मम्मी पापा से पूछ लूँगी कि आप वाकई में चाहते क्या हैं। अगर मुझको पता चला तो मैं आपको भी बताऊँगी। बस मेरी आपसे एक गुजारिश है, उल्फत की वजह से फुरकत कर शर्माना। अगर पापा और मम्मी समझ में आए तो मुझे भी ज़रा समझाना। Thank you.
इस तरह का जब डायलॉग्स आप ऑन स्क्रीन देती हो, छोटे पर्दे पर दिखती हो, तो स्कूल भी जाती हो अगले दिन, तो अपने साथ के बच्चों का किस तरह का रिएक्शन होता है, खासतौर से उन टीचर्स का जो काफ़ी बड़ी होती है आपसे, लेकिन एक नन्ही कलाकार के रूप में आपको अपनी क्लास में पाती है और आपको पढ़ाती है, क्या रिएक्शन होता है?
हमारी जो टीचर है उनका नाम दीपिका मिस है, वो बहुत अच्छी टीचर है। वो जब मैं जाती हूँ तो वो हमें हमेशा पूछते हैं कि आप कौन से सीरियल में आए हो, कौन से सीरियल में जाते हो।
हम्म।
तो मेरी फ्रेंड्स भी मुझसे अच्छा व्यवहार करती हैं।
जी बताती, बाकी फ्रेंड्स को बताती कि वंशिका जो है इस सीरियल में आती, कौन कौन से सीरियल से कहाँ कहाँ कौन कौन से चैनल्स पे दिखते हैं, अभी कौन से रन हो रहे हैं, कौन से क्लोज हो गए?
हाँ। अभी विंटर मूवी आ रही है, हॉरर मूवी है, उसमें बहुत सारे एक्टर्स है और मेरा मेन कैरेक्टर है।
हम्म, हम्म, हम्म।
उस वो विंटर मूवी अभी शुरू होएगी अगले महीने से।
उसका शूट स्टार्ट हो गया?
नहीं, अभी नहीं हुआ, अभी होएगा।
हरवंश, आप इस तरह की कोई स्क्रिप्ट बता सकते हैं, डायलॉग्स आप सुना सकते हैं दर्शकों को, कौन कौन से आपके पसंदीदा डायलॉग्स है जो आप लगातार याद भी होंगे आपको ढेर सारे डायलॉग्स?
हमने अपनी ज़िंदगी में अपनी सहूलियत, अपनी ज़रूरत, अपनी हुकूमत के हिसाब से नियम बना लिए हैं। प्रकृति के नियमों और रहस्यों को समझने की बजाय हम अपने ही नियमों को परम सत्य समझ लेते हैं। क्या ये हमारा अहंकार है या फिर हम प्रकृति से बड़े हैं? नहीं ना, तो मनुष्य होने वाले अहंकार को त्याग दो, जो है उसका सामना करो। अदर होके गलत फैसले होगे तो पछतावा होगा, ऐसा हमें हमारे साई सिखाते हैं।
ये तो आपके सीरियल का डायलॉग है, श्री कृष्ण भगवान पर जो आधारित सीरियल है उसका डायलॉग बता रहे हैं ना आप? कोई स्क्रिप्ट याद आती है आपको?
अरे अरे, ऐसे क्या देख रहे हो?
हम्म,
कभी कोई खूबसूरत बच्चा नहीं देखा क्या?
हम्म,
दादी ना मम्मी से कितनी बार कहा है मेरी नज़र उतार के बाहर भेजा करो, लेकिन मम्मी दादी की सुनती ही कहाँ है।
हम्म,
जब देखो जब कोई मेरी तारीफ कर ही देता है और मैं बीमार पड़ जाता हूँ। पिछले बार हम एक पार्टी में गए थे, वहाँ पे रणबीर कपूर, श्रद्धा कपूर थे, सब मेरे साथ ही सेल्फी खींचे जा रहे थे।
हम्म, हम्म,
अरे अरे, आप मुझे से घूर क्यों रहे हो, चलो मैं ही यहाँ से चला जाता हूँ।
अंशिका से पूछना चाहेंगे कौन कौन से सीरियल्स में आपने काम किया है और क्या आपकी स्क्रिप्ट है, कुछ डायलॉग्स याद है आपको, बोल सकती हो? बोलो।
हमें तो किसी की बात पल्ले ही नहीं पड़ रही है। दाई माँ कहती है मैं इस घर की बेटी हूँ, गुरुजी कहते हैं मैं देवी का अवतार हूँ, और जब ये बात रुद्र से कही जाती है तो रुद्र कहता है कि मैं पागल हूँ।
अब बताओ कोई एक साथ तीन चीज़ कैसे हो सकता है? पागल, देवी का अवतार और इस घर की बेटी। अब जी भी कुछ चक्कर हो गया है हमारे साथ। इससे तो अच्छा था जब हमारी आवाज़ ही नहीं थी, अब आवाज़ आ गई है तो देखो एक युक्ति में से तीन तीन युक्ति बना रहे हैं। लेकिन पापा कहते हैं गुरुजी भगवान होते हैं और भगवान की बात नहीं सुनते तो पाप पड़ता है। पर लेकिन ये बात रुद्र को कैसे समझाएं? अगर इतने बड़े आदमी जब कह रहे हैं तो हम देवी का अवतार ही होंगे। Thank you.
और वंशिका दोनों की जो माँ है पूनम मौजूद है। आप बताइए किस तरह की तैयारी देखते हैं बच्चों, खासतौर से छोटे पर्दे के सारी ये चाइल्ड एक्ट्रेस है और इंदौर में आप रहती है, बच्चे मुंबई में रहते हैं, किस तरह की प्रतिक्रिया होती है खासतौर से आसपास के लोगों की?
सब इनके बारे में पूछते हैं, बोलते हैं कि आपके बच्चे नहीं आए, आपके बच्चे क्या कर रहे हैं।
हम्म,
ऑडिशन वगैरह सब वगैरह देते हैं हम लोग, पूछते हैं, स्कूल वगैरह जाते हैं, वहाँ पे भी स्कूल वगैरह में जाते हैं ये लोग।
हम्म, हम्म,
यहाँ पे सब मिलने के लिए परेशान रहते हैं, आपके बच्चे कब आएंगे, कब बुलाओगे आप। हम बोलते हैं अभी स्कूल वगैरह की छुट्टी लगी हुई है, कि वहाँ पे सब काम वहाँ पे सब करते हैं ये भी, मगर बहुत बढ़िया रहता है इनका।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए, आप खुश हैं बच्चों की जो कलाकारी देखकर।
हाँ। बिल्कुल।
वंशिका, आप इंदौर आई हुई है, आप समझदार इन सब दोनों बच्चों में तो आप ही समझदार है, या अंशिका और हरवंश, ये तो केवल खेलते कूदते रहते हैं ना, इनको संभालना आप ही को पड़ता होगा मुंबई में, और कोई संभालता है?
हाँ, चाची चाचा रहते हैं, वो भी संभालते हैं। पर हरवंश है ऐसा है कि जो दिन भर मस्ती करता रहता है, स्कूल में भी मस्ती करता है और चाची के सुनता ही नहीं है बिल्कुल भी।
हम्म। अच्छा, आप शिकायत करती है इसलिए?
हम्म, मैं चाची से बार बार बोलती हूँ, फिर भी चाची इसको डांटते फिर भी नहीं सुनता है।
अच्छा, आप एक नन्हे से कलाकार हो, आप कभी वंशिका की शिकायत करते हो मम्मी पापा से? क्या शिकायत करते हो?
ये मेरे को मारती रहती है,
तो तो नई बात कहाँ है, वो तो हर बहन छोटे भाई को मारती। नई बात बताओ।
तो चीज़ मांगता हूँ तो चीज़ नहीं देती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो आप ये बताइए, आप मुंबई में रहते हैं, इंदौर अभी आए हुए हैं, इंदौर भी आपका घर है, इंदौर अच्छा लगता है मुंबई अच्छा लगता है?
इंदौर।
इंदौर में मिठाई में क्या क्या बनाया मम्मी ने दीपावली पर? दीपावली मनाने आए इंदौर।
खुशमुरे।
हम्म, और चलिए वंशिका से पूछना चाहेंगे, दीपावली इंदौर में मना रही है आप, क्या क्या बना है घर में? खासतौर से मिठाई की बात की जाए, आपको कौन कौन सी मिठाई पसंद है?
मुझे जो काजू वाली मिठाई आती है वो पसंद है और एक गजक पसंद है।
हम्म। इसलिए आपके दांत गायब हो गए। ये दांतों का कोई स्पेशलिटी होती है क्या, जो नन्ही एक्ट्रेस होती है उनके दांत वाँत बिल्कुल ख़राब होते हैं, ऐसा कुछ रहता है?
नहीं।
दांत अच्छे होना अच्छी बात है, नहीं होना अच्छी बात है?
अच्छी बात है।
बड़ी होकर क्या बनना चाहोगी वंशिका?
एक्ट्रेस बनना चाहूँगी।
किस तरह की तैयारी कर रही हो इन दिनों?
अभी तो पापा तैयार मतलब जगह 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 जा जाते, पापा मुंबई आते तो जगह जगह ऑडिशन दिलवाते रहते, उसकी वजह से हम टीवी पे आते हैं।
हम्म। ओके। देखा जाता है कि इंदौर शहर जो भी नन्हे कलाकार आते हैं या बड़े कलाकार आते हैं तो कंपैरिजन करते दिखाई देते हैं। अ, वंशिका से हम जानना चाहेंगे, मुंबई में आप रहती हो, वहाँ का वातावरण देखती हो, इंदौर आती हो, यहाँ का वातावरण देखती हो, कहाँ का वातावरण आपको अच्छा सूट करता है, अच्छा लगता है?
मेरे को इंदौर का अच्छा लगता है।
खासतौर से बात की जाए इंदौर की स्वच्छता की बात होती है, आप वहाँ सुनती हो, आपकी इंडस्ट्री में भी बहुत बात होती है, फिल्म इंडस्ट्री में, टीवी इंडस्ट्री में बहुत बात होती है कि इंदौर बहुत स्वच्छ और बहुत सुंदर शहर है। आप नोट करती हो कि हमारे इंदौर शहर के बारे में इंडस्ट्री इस तरह से बात करती है, आपको दिखती है स्वच्छता इंदौर में?
हाँ दिखती है, पर मुंबई में भी, मुंबई भी अच्छा है, पर आके बीचों में बहुत गंदगी रहती है।
बच्चों को भी कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें प्रभावित करती है कि अगर मुंबई के बीच में गंदगी दिखती है और इंदौर में स्वच्छता दिखती है तो इंदौर को बेटर बताना चाहते हैं। रोहित जी, आप बताना चाहेंगे किस तरह का भविष्य आपने तय कर रखा है आपकी ओर से इन नन्हे मुन्ने बच्चों का, बाल कलाकारों का?
देखिए, हम लोग तो प्रयास कर रहे हैं और एक इंडस्ट्री लाइन बहुत कॉम्पिटिटर और बहुत स्ट्रगल लाइन है।
जी।
काफ़ी लोगों ने वहाँ संघर्ष किया है। और अभी जैसे हरवंश की बात की जाए तो हरवंश ने पिछले दो साल पहले एक सीरियल किया था, तू सूरज में सांझ पिया कसम किया था। अब उसको छः दिनों में वहाँ मुझे काम मिला था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि भाई मुझे मुंबई में जाने के बाद में इतनी जल्दी उसको वर्किंग मिलेगी, मगर उनके ऑडिशन अच्छे थे, छोटा सा था, क्यूट सा भी दिखता था, काफ़ी लोगों ने पसंद किया। वहीं पे ही इसको पहली मूवी जो साइन हुई थी पिछले बीस दिनों के बाद में मूवी साइन हुई थी इसकी, इसकी बदतमीज़ दिल, इसका दो शेड्यूल उनने कंप्लीट कर लिए। अभी कुछ मूवियों का शूट बाकी है। और इसके लिए देखा जाए तो बच्चे काफ़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं होता है। स्कूल भी मेंटेन करना पड़ता है, जिम्नेशियम क्लास जाते हैं, स्विमिंग क्लास जाते हैं, डांस क्लास जाते हैं, उसका बाद एक्टिंग क्लास परफॉर्म करते हैं। तो समय इतना नहीं हो पाता है कि वो अपने आप को फॉलो कर सकें। फिर भी जितना वो प्रयास करते हैं, जितना वो मेहनत कर रहे हैं, शायद मैं भी नहीं कर पाऊँ। उन्होंने काफ़ी मेहनत करी है।
एक बात और पूछना चाहूँगा, जिस तरह से इंदौर के लोग जब मुंबई जाते हैं, स्ट्रगल करते हैं, कहते हैं कि क्या वातावरण वाकई इन छोटे-छोटे बच्चों, चाइल्ड एक्ट्रेस के लिए वाकई ब-, ब-, अनुकूल माहौल है अभी?
माहौल तो बिल्कुल अनुकूल है। एक्चुअल क्या है कि रहे तो इंदौर ही हैं और हम भी बहुत एक मध्यम वर्गीय फैमिली से बिलोंग करते हैं। मुंबई में हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पर एक अलग एटमॉस्फेयर था, अलग माहौल था। बच्चों को एक अच्छा लगा कि पापा अब हम लोग यहीं काम करेंगे।
उनसे पहले पूछा गया है कि अपने मुंबई आके काम करना है या नहीं करना है। वो सेटिस्फेक्शन हुआ उनका, उनने बोला नहीं हम लोग यहीं रहेंगे, हम लोग यहीं काम करेंगे, हमको बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर। क्या होता है कि वहाँ अलग अलग कलाकारों को देखने को मिला, शूटिंग पे जाते हैं तो मुनीष गेल है और भी बहुत सारे एक्टर्स जो लीड एक्टर्स जो बड़े बड़े सीरियलों में जो होते हैं, बच्चों के साथ बहुत मस्तियाँ करना, समझाना। कई एक्टर्सों ने हमारे साथ में मतलब हमको सपोर्ट भी किया है, कई लोगों ने घर बुलाया है, समझाया है कि नहीं आपके बच्चे प्रतिभाशाली हैं और इस टाइप के बच्चे मुंबई में मिलते नहीं हैं। और हिमांशु सर ने काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग दी है उनको, जो आज ये, ये इतने सीरियल इतना का वर्किंग कर रहे हैं।
इंदौर की फाल्के अकादमी में बच्चे, इन तीनों बच्चों ने ट्रेनिंग ली है और यहीं से ये मुंबई कूच करके लगातार दो सालों से ये लगातार ये सीरियल्स में काम कर रहे हैं। ये जो हरवंश जो है तकरीबन दर्जन भर सीरियल और दो फिल्मों में अब तक काम कर चुका है। ये इंदौर के लिए बड़ी गौरव की बात है। साथ ही साथ वंशिका का भी इसी तरह का परफॉर्मेंस है और लगातार वो काम करती है, छोटे पर्दे पर दिखाई देती है, साथ ही अब बड़े पर्दे पर भी दिखाई देने की उसकी तैयारी है। ये नन्हे कलाकार हैं, इंदौर के लिए गौरव की बात है कि ये मुंबई में अपना नाम रोशन कर रहे हैं और इनका सभी का, तीनों कलाकारों का भविष्य यूं ही उज्जवल रहे, इन्हें लगातार काम करता रहे। कहते हैं स्ट्रगल तो है लेकिन प्रतिभा के लिए कोई स्ट्रगल नहीं है। कैमरा पर्सन सचिन वर्मा के साथ मैं बालकृष्ण मुले, khabarbaan news, इंदौर।